दोस्तों पहले आप सभी को नए साल की बहुत बहुत मुबारक बात दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि दिसंबर का महिना बीच चुका है और हम 2022 में आ गए हैं 2021 को छोड़ कर और दियर फ्रेंज अभी तक सभी कार कंपनीज ने तो नहीं लेकिन Tata, Nissan, MG और Maruti Sussき इन सभी ने अपने सेल्सफिगर रिवील कर दिये हैं दिसंबर 2021 की तो दोस्तों चलिए इन सभी का सेल्सफिगर जान लेते हैं दोस्तों एक बात हम बताना चाहें कि Tata का सेल्सफिगर इतना अच्छा रहा है कि इसने हुंड़ेई को भी लगभग बीट कर दिया है December 2021 में और ये भारत की दूसरी सबसे ज़्यादा बिकने वाली passenger vehicle companies हो गई है तो चलिए बिना किसी देरी के जान लेते हैं इन सवी के sales figure को पहले बात कर लेते हैं दोस्तों हम Nissan की तो Nissan का sales figure दोस्तों December 2020 के मुकाबले 159% ज़्यादा हुआ है December 2020 में इसका sales figure दोस्तों 1159 unit था जबकि इस साल December 2021 में Nissan का sales figure 3010 unit रहा अगर बात करें वहीं MG Morris Garage की तो इसका sales figure दोस्तों 37.33% कम हुआ है December 2020 के मुकाबले क्योंकि December 2020 में MG Motors की 4010 unit भी की थे जबकि इस महीने November 2021 में इसका sales figure केवल 2497,2497 unit रहा अगर बात करें वहीं मारूती Suzuki की तो इसका sales figure दोस्तों 130,869 unit रहा जो की 13% कम है December 2020 की तुनला में December 2020 में मारूती Suzuki की 150,288 unit भी की थे अगर बात करें December 2021 के sales figure की तो अल्टो और espresso का sales figure 35% कम हुआ है December 2020 के मुकाबले December 2020 में अल्टो एस्पेसो की 16,320 unit भी की है जबकि December 2020 में इसकी 24,327 unit भी की थी और वहीं अगर बात करें Swift, Vleno, Celerio, Ignis, Desire इन सवी का sales figure भी दोस्तों 11% कम हुआ है December 2020 के मुकाबले December 2020 में इन सवी का sales figure 77,641 unit था जबकि इस December 2020 में इन सवी का sales figure 69,345,79,345 unit रहा अगर बात करें सियाज की तो सियाज का sales figure थोड़ा बहुत कम हुआ है December 2020 के मुकाबले December 2021 में Celerio का 1204 जबकि December 2020 में 1210 unit था अगर बात करें वहीं Vareza, Artega, S-Cross इन सवी का sales figure 26,982 unit रहा जो की 5% ज़्यादा है December 2020 के मुकाबले December 2020 में Vareza, Artega, S-Cross इन सवी का sales figure 25,701 unit था तो dear friends यही रही मारूती सुजकी के सभी models का sales figure अगर बात करें वहीं अब Tata Motors की तो Tata Motors ने तो Tata Motors ने बहुत ही लंबी छलांग लगाई है Tata Motors का sales figure दोस्तों December 2021 में 35,299 unit रहा जो की इस बार बहुत ही बढ़िया रहा दोस्तों अगर हम बात करें December 2020 की तो December 2020 के मुकाबले Tata Motors के passenger vehicles का sales figure 50%, 50% जादा हुआ है जो की December 2020 में 23,545, 23,545 unit था तो दोस्तों आप देख सकते हैं की Tata Motors का sales figure कितना अच्छा रहा है December 2021 में Dear viewers ऐसा माना जा रहा है की Tata Motors ने हुंड़ई को बीट कर दिया है December 2021 में हलाकि हुंड़ई ने अभी तक मेरी वीडियो वनाने तक अपना sales figure reveal नहीं किया है तो कुछ clear हम कह नहीं सकते पर ऐसा माना जा रहा है की December 2021 में Tata Motors ने हुंड़ई को बीट कर दिया है और भारत के car manufacturers की list में second position पर आ गई है So dear viewers इस वीडियो में इतना ही वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करे, share करे और चैनल पर अगर आप पहली बार आये हैं तो चैनल को जूरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन दवाएं जिसे आने वाले हर वीडियो का notification आपके पास तुरंद पहुँचे वीडियो को अन तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का दिन सुगू